नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand board matric inter result जून के अंतिम सप्ताह तक। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की ओर से आयोजित मैट्रिक और इंटरमीडिएट 2022 परीक्षा मूल्यांकन का कार्य लगभग पूरा हो चुका है। जून के अंतिम सप्ताह तक मैट्रिक व इंटरमीडिएट का रिजल्ट प्रकाशित किया जाएगा। इसको लेकर जैक प्रशासन की ओर से तैयारी शुरू कर दी गई है। इधर बुधवार से जैक की ओर से कक्षा नौवीं बोर्ड की दूसरे चरण की परीक्षा शुरू हो गई है। मैट्रिक और इंटरमीडिएट परीक्षा के परिणाम को लेकर Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की ओर से तैयारी की जा रही है। जैक के अनुसार मालूम हो कि पंचायत चुनाव में शिक्षकों की प्रतिनियुक्ति होने के कारण परीक्षा परिणाम प्रकाशित करने में थोड़ा विलंब हो रहा है, लेकिन अब मूल्यांकन कार्य सभी जिलों में पूरा हो चुका है और अब रिजल्ट तैयार करने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। Jharkhand में अगले दो से तीन दिनों में मानसून प्रवेश कर जाएगा। प्री मानसून के प्रवेश के बाद तेज गर्मी से लोगों को राहत मिलेगी। बता दें, मौसम केंद्र के मुताबिक अभी भी कई जिलों में हल्के से मध्य दर्ज के मेघ गर्जन के साथ वज्रपात हो सकता है। हवा की गति 40 किलोमीटर प्रति घंटा तक हो सकती है। मौसम केंद्र के मुताबिक रांची सहित बोकारो, धनबाद, पूर्वी सिंहभूम, गुमला, लोहरदगा, सरायकेला, खरसावां, पश्चिमी सिंहभूम, गढ़वा, गिरिडीह, लातेहार, खूंटी जिले के कुछ भागों में गर्जन मेघ के साथ देखने को मिलेगा। मौसम अलर्ट को देखते हुए लोगों को सावधान रहने, एहतियात बरतने को कहा गया है। Jharkhand के वन क्षेत्र से पाँच किलोमीटर के दायरे में सभी आरा मिल हटेंगे। Jharkhand के वन क्षेत्र से पाँच किलोमीटर के दायरे में आने वाले सभी आरा मिल हटेंगे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने वन विभाग के उस प्रस्ताव को अस्वीकृत कर दिया है जिसमें राज्य में उन्नीस सौ छियानवे के पूर्व वन क्षेत्र से पाँच किलोमीटर के दायरे में संचालित आरा मिलों को रेगुलाइज करने का आग्रह किया था। सीएम श्री सोरेन ने वन विभाग को आदेश दिया है कि वन क्षेत्र से पाँच किलोमीटर के दायरे में आने वाले सभी आरा मिलों को जल्द से जल्द हटाने की कार्रवाई सुनिश्चित करे। मानसून का प्रवेश होते ही धान बिचड़ा तैयार करने में लगे किसान। राज्य में बारिश की शुरुआत हो चुकी है। जल्द ही मानसून राज्य को पूरी तरह से कवर कर लेगा। मौसम वैज्ञानिक के मुताबिक राज्य में मानसून के सामान्य रहने की उम्मीद है। ऐसे में किसानों को खेती की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। वैसे तो खरीफ फसल की तैयारी अभी से ही कर देनी चाहिए, लेकिन राज्य में धान एक अहम फसल है। ऐसे में इस पर काम करना और ध्यान देना किसानों के लिए महत्वपूर्ण है। कृषि वैज्ञानिकों के मुताबिक अब किसानों को धान का बिचड़ा तैयार करने में जुट जाना चाहिए।
गुमला के घाघरा नदी पर बना चेक डैम बहा। गुमला जिले के बिशुनपुर प्रखंड के अति नक्सल प्रभावित कसमार क्षेत्र के एक दर्जन गांव की दस हजार आबादी को बरसात के दिनों में बिशुनपुर से गांव पहुंचने की आस पहली बारिश में ही टूट गई। कटिया, टेमरकरा, कुमारी, आसनपानी, निरासी, जमटी सहित अन्य गांवों के ग्रामीणों की लाइफलाइन कहे जाने वाली घाघरा नदी में 2008 में बना चेक डैम इस साल प्री मानसून की पहली बारिश में ही बह गया। इसी चेक डैम के सहारे गांव के लोग नदी पार करते थे। चूँकि घाघरा नदी में पुल नहीं है, इसलिए चेक डैम बहने के बाद संबंधित गांवों के ग्रामीणों के बीच आवागमन की विकराल समस्या खड़ी हो गई है। रांची हिंसा पर हेमंत सोरेन का बड़ा बयान। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का ए के सैंतालीस वाला बयान चर्चा में है। बता दें, मीडिया के माइक लगाकर सवाल पूछने पर उन्होंने कहा कि आप लोग जो ये ए के सैंतालीस लेकर निकल जाते हैं। बीते दिन रांची में हेमंत सोरेन ने रांची हिंसा पर पत्रकारों द्वारा पूछे गए सवाल के जवाब में कहा कि आप लोग चाहते क्या हैं, पेट्रोल डीजल लेकर निकल जाएं क्या? सीएम हेमंत से जब पूछा गया कि आपने पिछले दिनों कहा था कि आवेश में गलतियां हो जाती है, तो हेमंत ने कहा कि आपको इसका मतलब समझ में नहीं आया तो आप पत्रकारिता छोड़ दीजिए। बता दें, पिछले दिनों रांची में हुई हिंसक घटना के सवाल पर मंगलवार को हेमंत सोरेन थोड़ा खीन हो गए। प्रोजेक्ट भवन रांची में जब कुछ न्यूज़ चैनल के लोगों ने इनसे इस मामले में कार्रवाई को लेकर सवाल किया तो मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि वे क्या चाहते हैं। दंगाइयों के फोटो पर हेमंत सरकार का नया पैतरा। Jharkhand की राजधानी रांची में पिछले शुक्रवार को हुई भारी हिंसा और तोड़फोड़ में शामिल उपद्रवियों का पोस्टर चौक चौराहों पर लगाने के मामले में नया मोड़ आ गया है। राज्यपाल रमेश बैस के निर्देश पर रांची पुलिस ने मंगलवार को पोस्टर लगाया था, लेकिन सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा का हस्तक्षेप के बाद इसे हटा दिया गया। बुधवार की देर रात इस मामले में गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग के प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का ने रांची के वरीय पुलिस अधीक्षक सुरेंद्र कुमार झा से स्पष्टीकरण मांगा है। बता दें, प्रधान सचिव ने उन्हें नोटिस भेजकर पोस्टर लगाने की कार्रवाई को गलत बताया और इस बाबत इलाहाबाद उच्च न्यायालय के एक न्यायादेश का हवाला दिया। उन्होंने उपद्रव की घटनाओं में कथित रूप से शामिल व्यक्तियों के फोटो सहित पोस्टर लगाए जाने के संबंध में दो दिनों के भीतर स्पष्टीकरण मांगा है। रांची में जगन्नाथपुर रथ यात्रा पर 24 जून को सुनवाई। Jharkhand हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत में रांची के प्रसिद्ध जगन्नाथपुर मेला के आयोजन को लेकर दाखिल याचिका पर जल्द सुनवाई के लिए मेंशन किया गया। अदालत ने प्रार्थी के जल्द सुनवाई के आग्रह को स्वीकार करते हुए मामले की अगली सुनवाई 24 जून को निर्धारित की है। इस संबंध में अधिवक्ता धीरज कुमार ने याचिका दाखिल कर कहा है कि Jharkhand सरकार कोरोना गाइडलाइन का हवाला देते हुए मेले के आयोजन की अनुमति नहीं दी है।
रांची उपद्रव में देश विरोधी शक्तियों का हाथ, रघुवर दास। पूर्व मुख्यमंत्री एवं भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने रांची में हुए उपद्रव की घटना को पूरी तरह से सुनियोजित बताते हुए कहा कि इसमें देश विरोधी शक्तियों का हाथ है। बुधवार को रांची के मेन रोड स्थित हनुमान मंदिर में पूजा करने के बाद मीडिया से बातचीत में उन्होंने स्पष्ट कहा है कि केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा जारी एडवाइजरी के बावजूद राज्य सरकार ने किसी प्रकार की ठोस तैयारी नहीं की, जिस कारण इतनी बड़ी घटना घटी। उन्होंने इस पूरी घटना की जांच एनआईए से कराने की मांग की। रांची में रात को अचानक घेरे गए कई मंदिर। Jharkhand की राजधानी रांची में शांति व्यवस्था कायम रखने के लिए पुलिस के द्वारा बुधवार की रात शहर के ज़्यादातर मंदिर और सड़कों पर बैरिकेडिंग की गई है। सभी थानेदारों को आदेश दिया गया कि वह अपने अपने इलाके में बैरिकेडिंग करने के बाद सघन वाहन चेकिंग अभियान चलाए। रात में इधर से आने जाने वाले लोगों का भी सत्यापन करे। बता दें, रांची हिंसा के बाद अब आगे शहर में किसी प्रकार की कोई अनहोनी नहीं हो, इसके लिए पुलिस ने यह फौरी व्यवस्था की है। धन्यवाद।